नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। देखिए, आज की वीडियो में हम MP TET VARG 3 के बारे में बात करेंगे और मैंने अभी तक तीन बार सी टेट का एग्जाम पास किया है, उससे भी कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि मेरा भी ये फर्स्ट अटेम्प्ट है, तो जो मेरा सी टेट का एक्सपीरियंस है वो मेरे लिए भी अब किसी काम का नहीं रहा है, क्योंकि एमपी टेट अब मैं पहली बार देने वाला हूं और वो भी सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे आपके साथ देना है। और जितने भी एग्जाम होते हैं टीचिंग से रिलेटेड, उनको देने में मुझे तो अच्छा लगता है, आपको कैसा लगता है वो आप जरूर कमेंट में बताएं। और जो भी अच्छे एग्जाम होते हैं उनको देना ज्यादातर सभी को अच्छा लगता है। तो आज से मैं आपके साथ एक टीचर ना होकर आपके साथ एक एस्पिरेंट हूं और ये जो एक हम नई यात्रा शुरू करने वाले हैं एमपी टेट को लेकर, उसमें हम एक दूसरे से मिलकर अपनी जो स्ट्रेटजी है, जैसे कि डेली एक स्ट्रेटजी बनाया करेंगे। मैं आपको आज की स्ट्रेटजी बताऊंगा अपनी, और आपको अपनी कोई स्ट्रेटजी बतानी है वो आप अपनी टेलीग्राम हम जो लिंक शेयर करेंगे उसमें कोई भी अपनी स्ट्रेटजी शेयर कर सकता है। जरूरी नहीं है कि वो जो स्ट्रेटजी मैं बताऊं वही फॉलो करें, अपनी अपनी हर एक कोई स्ट्रेटजी बना सकता है और जिसको ये अच्छी लगे जो मैं बताने वाला हूं आज की वो फॉलो करें। तो साथ में मैंने सुना है कि पढ़ाई ज्यादा अच्छी होती है, जैसे कि वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग हम सबको पता है कि कोलेबरेटिव लर्निंग से ज्यादा कोऑपरेटिव लर्निंग बेनिफिट देती है सबको। तो कोऑपरेटिव की तरह ही हम सबको एक दूसरे का कोऑपरेट करते हुए चलना है। तो ये MP TET VARG 3 को ही क्या बोलते हैं हम, प्राइमरी टीचर बोलते हैं। इसकी जो वैकेंसी एमपी टेट के जो फॉर्म आए हैं, इस फॉर्म की लास्ट डेट कब है? इसकी लास्ट डेट है 15 अक्टूबर। तो आप इसको जल्दी से जल्दी जिसने नहीं भरा है वो भर ले। और फिर इसकी जो Exam date है वो भी मैं आपको बता दूं, Exam date है 10 नवंबर को। तो 10 नवंबर को एग्जाम है और हमको ये सिर्फ और सिर्फ एमपी टेट के एग्जाम को ध्यान में रखकर पढ़ाई नहीं करनी है। मैं आपको बता दूं, एमपी में जब टेट आता है तो उसी से उसके जो पहले प्राइमरी टीचर बनते थे वो उसी से बनते थे। इसकी क्या लगती थी, मेरिट लगती थी। और लास्ट ईयर जो कट ऑफ गई थी वो 110 गई थी 150 में से। तो ये लास्ट ईयर गई थी, जो लास्ट टाइम वैकेंसी आई थी, लास्ट टाइम 2022 में आई थी वो। अब ये 110 तो गई थी जनरल की मेरिट। अब क्या है इस बार, इस बार सिर्फ और सिर्फ इसमें चेंज कर दिया गया है। इसको सिर्फ आपको पास करना है और पास कितने पे होगा ये 60% पे, यानी कि 90 नंबर आने चाहिए आपके 150 में से, तो आपका ये एमपी टेट पास माना जाएगा। ये जनरल वालों के लिए है, ज्यादातर सभी जनरल वाले हैं और हर एक कोई 90 नंबर लाने की ही सोचे। अब Exam date हमको पता पड़ गई 10 नवंबर को है, उसी के अकॉर्डिंग हम स्ट्रेटजी बनाएंगे अब डेली। आज क्या है, आज 13 अक्टूबर हो गई।
तो आज से स्ट्रेटजी बनाना चालू करेंगे हम कि डेली क्या क्या करेंगे, हमको पता रहेगा हमने डेली क्या क्या टारगेट किया है और क्या हम उस टारगेट को अचीव कर पाए या नहीं। अब मैं आपको एक बात बता दूं, जो इसमें पहले प्राइमरी टीचर बनते थे वो सिर्फ और सिर्फ इसकी कट ऑफ से बन जाते थे, जो इसकी मेरिट जाती थी। अब ये एमपी टेट इसके होने के बाद तुरंत इसका जो मेन एग्जाम है वो होगा। ज्यादातर अभी तक ये बताया जा रहा है न्यूज़पेपर में और काफी जगह ऑनलाइन उन न्यूज में ये आ रहा है कि इसका जो मेन एग्जाम है वो सौ नंबर का होगा, लेकिन कोई कंफर्म नहीं है कि वो एग्जाम सौ ही नंबर का हो। तो हमको तो सिर्फ तैयारी करनी है। इसकी तैयारी के लिए हमको Exam date पता है, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। इसका सिलेबस पता होना चाहिए। दूसरी बात, इसका पेपर कैसे आता है, उसमें क्या क्या आता है, वो सब पता होना चाहिए। तो इसका डिटेल सिलेबस टेलीग्राम ग्रुप पर ही आपको मिल जाएगा, वहां पर मैं डाल चुका हूं काफी टाइम पहले। अब हम बात करेंगे इसका जो पैटर्न है वो बता देता हूं मैं आपको। इसमें सीटेट की तरह ही है सेम, सीडीपी के तीस क्वेश्चन आएंगे, ईवीएस के तीस क्वेश्चन आएंगे, और जो भी आपने लैंग्वेज ली है, हिंदी फर्स्ट लैंग्वेज ली है, उसके तीस क्वेश्चन आएंगे। और मैंने इसकी इंग्लिश लैंग्वेज ली है तो इसकी सेकंड लैंग्वेज मानी जाएगी, इसके भी तीस क्वेश्चन आएंगे। अब बात आई मैथ की, मैथ के भी तीस क्वेश्चन आएंगे, और उसमें पेडागोजी वगैरह जो भी सब है वो सब डिटेल सिलेबस में दिया हुआ है, हम उसी के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो आज सबसे पहले मैं उठाता हूं सीडीपी को। इसके जो तीस क्वेश्चन आने हैं इनसे <clears throat> पढ़ने में काफी इंटरेस्टिंग है, और इन तीस में से हमको कितने लाने, पूरे तीस लाने हैं, तीस मार्क्स लाने हैं पूरे। तो ये तीस नंबर पक्के करने के लिए आज सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि ये जो एमपी टेट है, जो प्राइमरी वाला है, उसकी जो मेरे पास सीटेट के पीवाईक्यू हैं उनमें से मैं देखूंगा कि इसके जो सीडीपी के पेपर है वो कैसे आए हैं। आज मुझे कम से कम नब्बे क्वेश्चन सीडीपी के पढ़ने हैं, नब्बे क्वेश्चन, और इनकी थ्योरी के साथ साथ। तो आप देख सकते हैं ये बुक है मेरे पास दो हज़ार उन्नीस की। इससे मैं आज ये एमपी टेट में जो भी एग्जाम आए हैं इसमें दिए हुए हैं, कुछ जो एमपी टेट के हो चुके हैं, लेकिन अंतर इतना ही है कि अब जो एग्जाम है वो सिर्फ और सिर्फ पास करने के लिए है। पहले वाला एग्जाम क्या था, उसी से मेरिट बनती थी, तो वो थोड़ा टफ आता था। अब पास करना है हमको, सिर्फ नब्बे नंबर लाने हैं, तो इसके लेवल में थोड़ा बहुत फर्क पड़ सकता है, लेकिन हमको लेवल में फर्क पड़े या ना पड़े, मैं आपको पहले ही बता के चल रहा हूं कि मेरी जो स्ट्रेटजी रहेगी ये ये सोचकर नहीं रहेगी कि हमको टेट पास करना है। ये स्ट्रेटजी सिर्फ और सिर्फ इसलिए रहेगी और क्या सोचकर रहेगी माइंड में कि जो इसके बाद सुपर टेट होने वाला है, इसका मेन एग्जाम होने वाला है, उसको ध्यान में रखते हुए स्ट्रेटजी बनाऊंगा मैं। सीडीपी पढ़ रहे हैं तब भी इसके जो भी ये नब्बे क्वेश्चन है ये तो सिर्फ पास करने के लिए हो गए। इसके अलावा इसमें जो भी टॉपिक आए हैं अभी तक उसका सिलेबस किसी को नहीं पता, कि जो मेन एग्जाम होगा उसका सिलेबस क्या होगा, लेकिन इन पांचों विषयों को मैं ऐसे पढ़ूंगा जो मेन एग्जाम में भी अगर आ जाए तब भी आराम से उसमें से एक भी क्वेश्चन ना छूटे। तो हमको ऐसे तैयारी करनी है। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो ये जरूर ध्यान रखें कि इसका मेन एग्जाम ये 10 नवंबर को होने के बाद एक आध महीने में इसका रिजल्ट बहुत जल्दी आता है। एमपी टेट में काफी जगह तो ऐसे एग्जाम होते हैं कि उसी दिन आपको रिजल्ट शो हो जाएगा। तो अब हमें ये ध्यान में रखना है कि जल्दी से जल्दी इसका रिजल्ट आए, और जैसे ही इसका रिजल्ट आएगा, आपने देखा होगा इसके नोटिफिकेशन में उसमें प्राइमरी टीचर की जो सैलरी है वो तक दिखाई गई है। अब जब वो सैलरी दिखा रहे हैं तो इसका रिजल्ट आते ही वो क्या करेंगे, इसके जो मेन फॉर्म है वो निकाल देंगे मेन एग्जाम के लिए कि आप इन फॉर्म को क्या करिए, अप्लाई कर लीजिए। और फिर वो उनको पेपरों को कौन दे पाएगा, जो इसमें पास होगा। तो अब आप बिल्कुल भी देरी ना कीजिए, जिसने फॉर्म नहीं भरा है वो 15 अक्टूबर को लास्ट डेट है, तो वो 15 अक्टूबर से पहले फॉर्म भर ले। इसमें थोड़ी ज्यादा प्रक्रिया लंबी हो जाएगी क्योंकि आपको कुछ हैंड रिटन वो देना है, अपना एक तरीके से शपथ देनी है कि मेरे द्वारा कोई भी अगर गलती हुई है तो मेरा फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाए, और आपकी टेंथ की मार्कशीट अपलोड होगी। और इसमें जो लॉगिन करते हैं तो उसके लिए जो आपका आधार कार्ड से नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा। अगर उससे नहीं, अगर आप बायोमेट्रिक करवाते हैं तब भी आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हो उसको। तो थोड़ा लंबी प्रोसेस है इसके फॉर्म भरने की, तो जल्दी से जल्दी आप फॉर्म भरें। अब आज डेट 13 अक्टूबर है, आज की डेट मान लीजिए आप रजिस्ट्रेशन अगर आप कर देते हैं तो कल तक आप फॉर्म फाइनल कर दीजिए अपना। इसमें फोटो में डेट मांगी है और डेट के नीचे क्या मांगा है, नेम। ऊपर आप डेट लिखेंगे, जैसे आज 13 अक्टूबर है तो 13 अक्टूबर 2024, और नीचे अपना नेम लिख देंगे, जैसे मेरा नाम है यश और आगे का इस तरह से आप नेम लिखेंगे और डेट लिखेंगे। तो ये फोटो सरकारी रिजल्ट पे आ रहा है एडिट करने के लिए, आप टेंशन ना लेंगे मुझे फोटो बनवाना है, फोटो तो है नहीं, तो उस पर आ रहा है इसके फॉर्म के अप्लाई करने के नीचे के एडिट फोटो, तो वहां पर आप अपना फोटो अपलोड करेंगे, डेट डाल देंगे और नेम डाल देंगे, आपके फोटो के नीचे ऑटोमेटिक ऐसा बन के आ जाएगा। तो आप पुराने फोटो को भी एडिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसमें 3 महीने पुराने मांगा है, आप चाहें तो 1-2 दिन पहले का डाल दें या 1-2 महीने पहले का डाल दें, आपके ऊपर है। तो आज की हमारी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग ये 90 क्वेश्चन खत्म करने हैं। आप भी साथ के साथ बता सकते हैं, टेलीग्राम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और उससे के बाद जो भी स्ट्रेटजी आप बताएं उसको जरूर पूरा करें एक दिन में। तो अब हमारे पास ये जो 13 अक्टूबर है, यहां से लेकर 10 नवंबर तक हमारे पास कितने दिन हो जाते हैं, 17 और 10 27, 27 के आप 27 मानिए क्योंकि आपका अक्टूबर 31 का ही है, तो ये हो गए 27 दिन। तो इन 27 दिन में हम देखते हैं क्या कर सकते हैं, कितना अच्छा कर सकते हैं। और साथ के साथ ये जरूर ध्यान रखें कि ये सिर्फ और सिर्फ एमपी टेट की तैयारी के लिए नहीं है, इससे हम एग्जाम है उन पर भी पूरा पूरा फोकस करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।